हाई वेलकम बैक तो मैं टूब चैनल सो आज हम साल करेंगे प्रैक्टिस सेट 15.3 फ्रॉम यो चाप्टर एडिया ओके यह जो प्रैक्टिस सेट 15.3 डिपेंड्स ऑन एरिया ऑफ ट्रापेजियम ठीक है और एरिया ऑफ ट्रापेजियम का डेडिवेशन हमने प्रिवेस वेडि देखना है तो लेट सी फॉर्स कोश्यन फ्रॉम दिस प्रैक्टिस सेट इन गीवन फिगर कॉट्री लेटरल एबी सीडी इस ट्रापेजियम फिगर में देख सकते हो कॉट्री लेटरल एबी सीडी साइड डी सी यह जो ग्रीन वाला लिखा है मैंने सेंटेस यह एडिशनल स सेंटेस है क्योंकि आपके टेक्स्बुक में प्रॉब्लेम में यह वाला नहीं था आप है ठीक है यह जरूरी होता है इसलिए मैंने आप एड कर दिया ओके नेक्स्ट देखिए लेंट आफ एबी इस इकोल तो थार्टीन सेंटेमेटर गीवन है मैं ओके एबी देख सकते है अब 13 cm है डीसी इस इकोल तो 9 cm एड लेंट ओफ एडी देखे एडी इस इकोल तो 8 cm एड देख पारे ओफ एडी परपेंडिकुलर तो डीसी है इतमीस हाइट अपर ट्रापेजियम है करेक्ट और कित्तिय हो एड सेंटीमेटर देन फाइंड दे एरिया ओफ ट्रापेजियम हमें find out करना है so let's see solution solution में सबसे पहले जो given है हमें वो लिखेंगे a b c d is a trapezium और side a b parallel with side dc है जो है वो लिख देंगे और हमें जो measures given है length given है वो भी लिखेंगे a b equal to 13 cm dc 9 cm ad 8 cm ad means height of trapezium 8 cm इतना हमें given है with the help of this information हम find out कर सकते है area of trapezium so let's see formula for area of trapezium क्या है half into sum of length of parallel sides it means a b plus dc into height into height height से multiply करना पड़ेगा height कुन सी या पे ad और किती हो 8 cm correct अब देखेंगे इसमें put करेंगे values so let's see is equal to area of trapezium a b c d half into sum of length of parallel sides it means यहाँ पे देखेंगे parallel sides कौन सी है a b and dc दोनों की addition करनी है और multiply with height मतलब हाइट कौन सी है a d a d c multiply करना है समझ मैं यह आपको अब देखेंगे is equal to half as it is रखेंगे और यह भी किता है a b हमें की वहने 13 cm dc की वहने हमें 9 cm दोनों की करनी है addition यहाँ पे correct नेक्स देखेंगे अब देखेंगे 13 प्लस 9 कितना होता है 13 प्लस 9 आ जाएगा 22 तो लेट सी नेक्स्ट हमें मिलेगी इस एकूल टो हाफ इंटू 22 और इंटू 8 समझ में आईए आपके स्टेप समझ में होगी 13 प्लस 9 कर दिया तो 22 आ जाता है आप देखेंगे इसको थोड़ा सा लोवे स्पहम में कर लेते इत्मिस डिवाइड कर लेते टू से टू अन्जार टू अब ऊपर है 22 तो 22 का हाफ कितना होता है टू से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा आपको 11 मिलेगा correct ना 11 टू जार 22 होता है तो 11 इंटु एट बाकी के रमबस कोने से 11 इंटु एट दोनों का मल्टिप्लिकेशन कितना आता है 11 का डेबल एट तक बोल दीजे 11 एट जार 88 आता है और 88 स्क्वेर सेंटिमेटर आएगा क्योंकि यह है एरिया ओप ट्रापेजियम इसलिए उसका इनिट रहेगा स्क्वेर सेंटीमेटर कोरेक्ट अब लासپ में एक सेंटेंस लिख देते हैं क्या लिक एंगहे एडिया ऑफ ट्रापेजियम ABCD इस 88 स्क्वेर सेंटिमेटर ना अगर समय में थे तो लैट सी नेक्स वं खुसिच्छन ओक्षिं टेकिये Length of two parallel sides of a trapezium are 8.5 cm and 11.5 cm respectively Parallel sides की दोनों की length हमें given है एक side है 8.5 cm और दुसरी वाली side है 11.5 cm And its height is 4.2 cm Height किती है? 4.2 cm height है किसकी? Trapezium की Then find its area क्या find out करना है हमें? area find out करना है So let's see Solution कर लेते Solution में अब directly लिख देंगे Formula for area of trapezium Okay So let's see area of trapezium क्या होता है formula अभी जो हमने लिखा था Half into sum of length of parallel sides into height Correct Sum of length of parallel sides into height Correct अब यहाँ पर देख लीजे हमें find out करना है Area 8.5 और 11.5 मिलेगा हमें 20 So let's see Next step half into 20 और into यह 4.2 Correct अब देखिए 2 1s are 2 Correct Denominator का 2 है Numerator में 20 है So 2 10s are 20 Correct So next step हमें में लेगी 10 into 4.2 So दोनों का multiplication किता है अब देखिए 1 0 वाला नमबर है अगर multiply करेंगे तो decimal point Right side 10 Right side One digit बात Shift हो जाएगा Correct It means 2 के बाद decimal point आएगा तो हमें किता मिलेगा यह मैं directly बोल देता हूँ 42 आ जाएगा यह square centimeter I hope आपको यह समझ में है अगर समझ में है तो like, share, subscribe Okay Let's see One more आपके लिए होमों के यह आप Question number 3 देखिए Video pause करके statement read कीजे और यह आपको साल करना है होमों के आज के लिए ओके कोशिच कीजे Try कीजे जैसे भी आता है थोड़ा सा थोड़ा सा लगए क्योंकि यहाँ पर देखिए Isocells Trapezium है It means क्या होता है Isocells का मिनिंग क्या है दो साइड से उसकी सेम लेंद की है यहाँ पर देखिए Side P.S. And Side Q.R. यह दोनों की लेंद सेम होनी चाहिए Isocells Trapezium के लिए इतनी है कंडिशन है Isocells कर पाओगे ठीक है आज के लिए इतना है बच्चों Thank you for watching